अगर खाने पीने की कोई भी चीज बेच रहे हैं तो सावधान हो जाए। आपको उत्पादन, इनवॉइस रसीद, डेबिट नोट, क्रेडिट नोट पर भारतीय खाद्य संरक्षा एवं मानक प्राधिकरण का लाइसेंस नंबर 1 अक्टूबर से प्रिंट कराना अनिवार्य हो जाएगा। होटल, रेस्टोरेंट, दुकानों के बाहर भी लाइसेंस नंबर लिखना होगा। इसे लेकर खाद्य सुरक्षा एवं औषधि प्रशासन विभाग ने भी तैयारी शुरू कर दी है। उसने सभी कारोबारियों को इस संबंध में आदेश भी जारी कर दिए हैं।
सामान्य तौर पर रेस्टोरेंट, दुकान से जो खाद्य पदार्थ बिकते हैं उनमें से बहुत से सामानों पर ग्राहक यह नहीं समझ पाते हैं कि अगर माल खराब निकला तो वे शिकायत कहाँ करें। ग्राहकों के अधिकार और मजबूत करने के लिए ही यह अनिवार्यता की जा रही है। इसके बाद भी अगर कोई दुकानदार ऐसे खाने पीने की वस्तु बेचेगा जिस पर उसके निर्माता कंपनी का भारतीय खाद्य संरक्षा एवं मानक प्राधिकरण का पंजीयन नंबर नहीं है तो उस पर भी कार्रवाई हो जाएगी। ग्राहक वस्तु खराब निकलते ही भारतीय खाद्य संरक्षा एवं मानक प्राधिकरण की वेबसाइट पर जाकर उस पंजीयन नंबर को डालकर उसकी शिकायत कर सकेंगे। जिन कारोबारियों की इनवॉइस या अन्य कागजात कंप्यूटर सिस्टम से निकलते हैं उन्हें अपने सॉफ्टवेयर में संशोधन करना होगा। सरकारी पोर्टल पर यह अनिवार्यता नहीं रहेगी। यह व्यवस्था इसी सप्ताह शुरू होनी है, लेकिन अभी तक चंद बड़े होटल व रेस्टोरेंट को छोड़कर किसी ने इसे लागू नहीं किया है। खाने पीने की वस्तुएं बेचने वाले दुकानदार 1 अक्टूबर से बिना लाइसेंस नंबर के बिलिंग नहीं कर सकेंगे। अगर बिना लाइसेंस नंबर प्रिंट कराए वे माल बेचेंगे और बिल काटेंगे तो कार्यवाही की जाएगी। इसके लिए 1 अक्टूबर से विशेष अभियान चलाया जाएगा। इसमें देखा जाएगा कि विक्रेता बिल, कैश मेमो में पंजीकरण नंबर अंकित कर रहा है या नहीं।